हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRB NTPC typing test, यानी कि आपका जो स्किल टेस्ट होने वाला है उसकी जो डेट है एनटीपीसी ने वो अनाउंस कर दी है और उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। typing test कैसे होता है, बैक स्पेस चलेगा या नहीं, कितनी गलतियों की आपकी छूट की जाएगी, जो ये फार्मूला आरआरबी ने दिया है ये किस तरीके से वर्क करेगा, आपकी जो Typing होगी और कौन कैंडिडेट जो है वो पास कर पाएगा typing test skill test को और कौन कैंडिडेट जो है पास नहीं कर पाएगा। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी जो है आपको देंगे। इस वीडियो के बाद आपको Typing से रिलेटेड कोई भी दिक्कत नहीं होगी ntpc skill test के अंदर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए, और आप वीडियो को साथ ही साथ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। जैसा कि आप सभी लोग जिस जिन भी कैंडिडेटों का स्किल टेस्ट के लिए आपका रोल नंबर जो है आउट हो चुका है वो जो है अपनी Typing के लिए जो है लग चुके होंगे। तो इसके अंदर जो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जो मैंने पॉइंट रखा था कि आपकी Typing कहाँ होगी, कैसे होगी, तो आपकी जो Typing होगी वो सॉफ्टवेयर पर होगी। सॉफ्टवेयर पर आपकी जो होगी Typing होगी, उसके अंदर स्क्रीन पर ही आपका जो है मटेरियल जो आपको टाइप करना होगा वो आएगा। और उसके नीचे कुछ इस तरीके से मैं बता देता हूँ, जैसे ये कंप्यूटर की स्क्रीन है तो यहाँ पर आपका जो है मटेरियल लिखा हुआ आएगा और यहाँ पर उसको आपको टाइप करना होगा नीचे, जैसा कि अपना टाइपिंग मास्टर में होता है। सिंपल है ये चीज़। और इसके अंदर जो आपका बैक स्पेस है, बैक स्पेस जो है आपका एनटीपीसी के अंदर वो काम नहीं करता, इसलिए जो आरआरबी की यानी कि जो रेलवे की जो आपकी typing test होती है वो एसएससी से इसलिए हार्ड ज़्यादा हो जाती है क्योंकि इसके अंदर जो आपका बैक स्पेस है वो काउंट नहीं हो, काम नहीं करता, लेकिन एसएससी में आपका बैक स्पेस काम करता है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ इसके आपका जो एरर होंगे वो किस तरीके से होंगे, जैसा कि इन्होंने एक फार्मूला दिया हुआ है कि number of words, number of words आपके जो होंगे वर्ड्स आपने जितने टाइप किए, सॉरी एक मिनट, नंबर ऑफ आपके वर्ड्स जितने आपने टाइप किए हैं। फिर आपकी Mistakes जो होंगी, Mistakes मल्टीप्लाई बाय टेन और डिवाइडेड बाय दस मिनट का टेस्ट होगा, तो आपको इसको डिवाइड करना होगा दस मिनट से। तो आपकी Mistakes किस तरीके से काउंट होंगी मैं इस वीडियो में आपको समझा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि आपने टोटल जो वर्ड हैं, टोटल जो वर्ड हैं अगर पाँच सौ टाइप किए दस मिनट के अंदर, तो आपका पाँच सौ का जो पाँच परसेंट है वो आपकी हो जाएगी छूट, यानी कि पाँच सौ का पाँच परसेंट यानी कि पच्चीस वर्ड की आपको छूट मिलेगी, यानी कि इतनी गलती आप कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आपके पच्चीस की जगह आपकी गलती हो गई है पैंतीस, पैंतीस गलती आपकी हो गई है, यानी कि पैंतीस वर्ड आपने गलत लिखे हैं, तो आपके जो पच्चीस वर्ड की छूट थी और पैंतीस वर्ड आपने गलत कर दिए, तो यानी कि आपका माइनस होंगे दस वर्ड, और दस वर्ड को भी उस फॉर्मूले के अंदर लेके जाया जाएगा जो फॉर्मूला है आपका कि जो आपकी Mistakes हैं, Mistakes को आपका टेन टाइम्स कर दिया जाएगा, यानी कि आपकी दस Mistakes थी तो उनको दस से मल्टीप्लाई करके सौ कर दिया जाएगा। तो आपने जो टोटल वर्ड थे वो काउंट टाइप किए थे पाँच सौ और आपकी टोटल Mistakes हो गई सौ और आपका टाइम था दस मिनट, तो आपकी स्पीड आ जाएगी चालीस वर्ड पर मिनट। लेकिन इतनी स्पीड एस आरआरबी में लाना थोड़ा सा मुश्किल है, तो मैं आपको एक और एग्जांपल देके बताता हूँ जो कि आरआरबी वालों ने अपने फॉर्मूले के अंदर भी लिखा हुआ है। जैसे कि आपको तीन सौ बीस वर्ड जो हैं टाइप कर दिए हैं आपने दस मिनट के अंदर, दस मिनट के अंदर आपने तीन सौ वर्ड जो हैं वो टाइप कर दिए हैं, तो तीन सौ बीस का अगर पाँच परसेंट में निकालता हूँ तो आपका हो जाएगा सोलह के करीब हो जाएगा। पाँच परसेंट जो होगा आपका सोलह वर्ड जो है आपको छूट मिल जाएंगी, सोलह वर्ड की आपको छूट मिल जाएगी। यानी अगर आप सोलह वर्ड तक गलती करते हैं तो आपकी स्पीड जो है बत्तीस ही काउंट होंगी। वो मैं बताता हूँ आपको कैसे। लेकिन आपने जो Mistakes हैं वो कर दी हैं उन्नीस, अब 19 मिस्टेक कर दी हैं और आपने 16 किए हैं, आपकी 5% के अंदर आते हैं 16, तो यानी कि आपकी 3 मिस्टेक जो हैं वो ज़्यादा हो चुकी हैं और ज़्यादा होने के कारण आपकी जो 3 मिस्टेक हैं वो 10 टाइम मल्टीप्लाई होने के बाद 30 हो जाएंगी। और आपने जो वर्ड थे वो टाइप किए थे 320 और माइनस 30 और 10 मिनट का आपका टेस्ट था, तो यहाँ से जो आपकी स्पीड आएगी वो 29 वर्ड पर मिनट आएगी और यहाँ पे आपको फेल कर दिया जाएगा। अब मैं बात करता हूँ कि इसके अंदर जो आपका किस कैंडिडेट को पास होने का चांस मिल सकता है और कौन से कैंडिडेट पास हो सकते हैं। तो जिन्होंने, जिन भी कैंडिडेटों की एक्यूरेसी जो है, एक्यूरेसी ख़राब है, अच्छी नहीं है, 75% एक्यूरेसी आती है, 70% एक्यूरेसी आती है और आपका 80% एक्यूरेसी आती है, तो वो कैंडिडेट कभी भी इस टेस्ट को क्वालिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि एक्यूरेसी का ही आपका मेन है। अगर मान लीजिए इन्होंने 95% एक्यूरेसी कहा है और आप उससे 15% गलत कर रहे हैं ज़्यादा, तो आपकी जो स्पीड है वो भी कम होंगी और जा, जा, जाहिर सी बात है आप जितनी स्पीड लाएंगे उसके अंदर से डायरेक्ट जो आपकी Mistakes हैं वो 10 टाइम्स करने के बाद आपकी स्पीड 30 से कम ही हो जाएगी। अगर आपको Typing नहीं आती है और आपने अभी स्टार्ट किया है तो आपको इसके अंदर एक्यूरेसी पर ध्यान देना होगा। एक्यूरेसी पर अगर आप ध्यान देते हैं और आपके वर्ड अगर कम है, जैसे कि मान लीजिए आप मान लीजिए 300 वर्ड अगर टाइप करते हैं 10 मिनट के अंदर और आपकी 300 का 5% जो होता है वो आपका हो जाता है 15। 15 वर्ड आपने आपको छूट मिलेंगे पाँच परसेंट पाँच परसेंट के अंदर, लेकिन आपकी जो गलतियां हैं वो हैं 14। तो यहाँ पर जो आपका प्रोसेस होगा वो आपका 300 माइनस जीरो, क्योंकि आपकी जो 5% है उससे कम गलतियां हैं, 0 डिवाइडेड बाय 10, तो आपके यहाँ पे 30 वर्ड पर मिनट स्पीड आ जाएगी। तो यहाँ पे आप टेस्ट को क्वालिफाई कर जाएंगे। ये जो इनका फार्मूला है आरआरबी वालों का, ये एसएससी के अंदर काम नहीं करता। एसएससी के अंदर ये काम नहीं करता, वहाँ पे आपका बैक स्पेस भी वैलिड होता है और आपकी जो Mistakes हैं उनको 10 टाइम्स नहीं किया जाता। इसलिए जो आरआरबी का एनटीपीसी का जो typing test है वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने प्रैक्टिस नहीं की है या जिन्होंने अभी-अभी जो है जिन्होंने अभी-अभी अपना Typing को स्टार्ट किया है।
उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इस टेस्ट को पास करना, क्योंकि इसमें कैंडिडेट्स को कम से कम टाइपिंग के लिए दो मंथ, अगर आपको 50 स्पीड लेके आनी है, 50 वर्ड पर मिनट, तो आपको दो मंथ का समय चाहिए ही होता है। लेकिन इन्होंने लेवल सिक्स वालों को, फोर वालों को जितना टाइम दिया था सी बी ए टी के लिए, उससे भी बहुत ही कम लेवल फाइव और टू वालों को टाइपिंग के लिए दिया है। तो इस वजह से जो टाइपिंग वाले कैंडिडेट हैं वो काफ़ी निराश हैं, क्योंकि बीस ही दिन मिले हैं उनको टाइपिंग के लिए, और बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको टाइपिंग आती भी नहीं है, उनको सीखना भी और 20 दिन के अंदर स्पीड भी निकालनी है, तो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट टास्क बन गया है एनटीपीसी लेवल टू और लेवल फाइव के टाइपिंग वालों के लिए। आशा करता हूँ कि मैंने इस वीडियो में आपके सारे जो डाउट्स हैं टाइपिंग से रिलेटेड क्लियर कर दिए हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं कि किस तरीके से आपकी टाइपिंग स्पीड आ रही है और एक्यूरेसी कितनी है, क्या आपका पास हो सकता है या नहीं हो सकता, तो मैं आपको गाइड कर दूंगा कि आपका पास हो जाएगा या आपका पास नहीं हो सकता, क्योंकि इसके अंदर टाइम बहुत कम बचा हुआ है। अगर आपने टाइपिंग की है पहले तो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने टाइपिंग पहले नहीं की तो बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए टाइप को क्वालिफाई करना, और कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है। तो आप सब आगे समझदार हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर से ज़रूर कर लें। Thank you.